स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके मन पसंद कारिकरम एक मुलाकात में मित्रों अपने वाइदे के अनुसार आज हम एक बार फिर से हाजिर हैं MS पिट्टा जी के साथ जी हाँ MS पिट्टा यानि आतंगवाद से लड़ने वाला बिना वर्दी का एक अद्भुत सिपाही पिछले एपिसोड में हमने MS पिट्टा जी से आतंगवाद के बारे में बहुत सारी बाते की थी जीवन के उस पहलूँ को हमने इन से जाना था उन दर्द को हमने छुआ था जो अब तक अचुटा था आएए देखते हैं उस एपिसोड की ये छोटी सी चलक विट्टा साब आतंगवादियों के लिए आप एक आतंग है हाथ में के 47 पकड़ने की अजाजत होती तो फिर बहुत बड़ा आतंग में आतंगवादियों के लिए होता कहा कहा ढूदा है अब तक आपने आतंगवादियों को पंजाब में बड़े आतंगवादी ढूटे हैं अब हाए मेरी जंदगी बोनस पे हैं क्शाबात है बार बार बंबों और गोलियों से मर चुका कब बंब फटे कब गोलियां चले कभ मैं हवा के जोके में उड़ जाऊ बूल जाए वह असे डरते हैं कि कश्मीर जो है इसका कभी हल होगा कश्मीर का हल एक है कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा है बारत माता का हिस्सा है और वो सदा ही रहेगा जी हाँ, ये वही बंदे मातरम के प्रहरी हैं, जिनके डिल की आग, खामोशी शे कभी पुझ नहीं सकती, जब आब हमको, आपको, हम सब को देना ही होगा, बिट्टा के कलाम के बाद, बिट्टा साब, बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस कालिक्रम में, आपरेशन बुलू स्टार उपरेशन ने जब अंदर हथियार चले गए, अंदर बलातकार हो गए, इतना पवित्तर हमारा हर्मंदर साफ, गुरू महाराज का बनाया हुआ, इतिहासिक हर्मंदर, वहां मार मार के औरतों को, नौजवानों को, लड़कों को, अंदर यह मलवे के अंदर पिंजर दबा दिये जाते थे, पवित्तर था भंग हो रही थी, बल्यूस्टार उपरेशन तो होना था, यह गिर रही राजनेती का नतीज़ा था, भिंडरामाला त्यार हो गया, पहले पहले भिंडरामाला अतंकवादी नहीं था, वो तो पाठ पूजा करने वाले थे, यह तो गुर्दवारे के अंदर कबजा कराने की खातर जो है, एक आदमी ऐसा त्यार कर दिया, हमारे लोगों में एक शौक होता है, बंदूकों गोलियों का, शौक है, मारे चाहे किसी को ना शौक होता है पकड़ने का, वो था, वो हाथ से निकल गया, हाथ से निकल गया, बंदू गुनाहों का खून ना होता अगर हम गंदी राजनीती पंजाब में ना करते बे गुना जो बे गुना बेनों के सोहाग उजड़ गए वो ना उजड़ते अगर हम गंदी राजनीती ना करते हदारों बच्चों यतीम हो गए अगर हम गंदी राजनीती ना करते बच्चे यती कि मैं राजीब जी ने मुझे बनाया जानस्य महराओ जी ने बनाया हमने कभी मांगा इनी आपको बताया हम चौरा साल की अमरे में भारत माता की अजादी की रक्षा करने आए कॉंगर्स सेवादल के मेंबर बने कॉंगर्स का इतिहास कुर्बानियों से जुड़ा हुआ है मुख्यमंत्री बने, मंत्री बने, MP बने, हमारा शौक ही नहीं है इसलिए हमें कोई फरक नहीं पड़ता, कॉंगर्स के कारे करता है वो रहेंगे वो किसी नेता के कारन नहीं है, वो तो कॉंगर्स का इतिहासादादी से जुड़ा हुआ है, हम उसके सादे हैं. अब अगर ह को बताऊँ, अगर पंजाब के अंदर कांग्रस, बीजेपी, सी पीं, सी पी आई, सारी पुलिटिकल पार्टियों ने यह सोच लिया कि हमें कुर्शी नहीं चाहिए, हमें पंजाब में खालस्तान नहीं बनने देना है, हमें पंजाब में अमन शामती लानी है, तो पंजाब क अंदर अतंकवाद समाप्त हुआ एक साल के अंदर अगर सारी पुलिटिकल पार्टी एक मंच पे ओके फैंसला कर ले कि हमारा वोट और सता और कुड़सी एक साल के लिए निशाना नहीं है उसके बाद चाहिए लेट को देश को लूट ले कोई दिक्कत नहीं लूट ले देश को एक साल कहें हम एक दूसरे से लड़ेंगे नहीं किसी पार्टी से एक दूसरे के खलाफ ब्यानवाजी नहीं देंगे हमारी बड़ी बड़ी जितनी रैली लाकों की करोड़ों की होंगी वो सिर्फ अतंकवाद के खलाफ होंगी गोली बंदूग चलाने की जरूरत नहीं अतंकवादी जो पाकिस्तान बंगला देश से आए बाग जाएंगे और जो दूसरे हैं वो सीधे रास्ते पर आ को पॉलिसी तो हो आज आज दिली के अंदर दिवाली से पहले तीन सो बेगुना लोग मारे जाते एक माँ और बेटी सरोजनी नगर में जाती है बेटी की सगाई सामान लेने जाती है वापस पहुंची नहीं पाती है तो मेरे कहने का मतलब है कि एक तरफ इतने ब्लास्ट गोली का जवाब गोली से देंगे देख लेंगे पाकिस्तान को पंदरा दिन बीच जाते हैं किते हम तो शान्ती की बात करेंगे क्या ये महराना परताप का देश है क्या शहीद आदम बगत सिंग का देश है क्या गुरू गुबिन सिंग महराज का देश है क्या शिवा जी म मुलक के सामने आगे जुग गए ये ये मुलक है क्या हमारा बनाया हुआ ये मुलक है हमारे से निकला हुआ ये पाकिस्तान चोटा सा मुलक है और आज हमारे देश के ओपर इतना हैवी हो चुका है कि पार्लिमेंट तक आके उतने हमले कर दिये ये हमारी कमजोरी है हमारी सरका कोशिश कर रही है पर पिछली दिनों आपने अद्भूत काम किया इसके लिए हमारी बढ़ाई सुखा रहे हैं आप सरुजनी नगर में बंध धमाके में जो मारे गए बच्चे थे उसमें से कई बच्चों को आपने गोद लिया यह तो खेर आपकी तिंचरिया है पर आपने जो भाषनवाजी की जो आपने नेताओं के बारे में कहा वो बड़ा उम्दा था साइद आपको मालूब नहीं होगा आपने किन-किन बातों को कहा है आईए मैं आपको सुनाता हूं वो देखें आज अफजर की फांदी की चर्चा हो रही है सवाल हिंदू-मुस्लम्शी के साथ क्या नहीं सवाल वपन जबात का है हिंदू हो मुसलमान हो सिखो इसाई हो जो देश दिरोई है जो पाकिस्तान के इशारू पे चलता है जो इस भारत को तोड़ना चाता है जो इस भारत को कुछ को यतिन करना चाता है उसको फांसी होगी होनी चाहिए और देख रहेंगे। कई बार्मन के अंदर रोता हुए है आज ये बच्चों को कौन देखेगा। किया आपको ऐसा नहीं लगता है कि खुले आम निताओं को इतना नहीं बोलना चाहिए? मुझे नहीं बोलना चाहिए या निताओं को बोल रहे हैं कि ये पार्लियमेंट में यदि गोली चला दिया होता तब सारे के सारे लोग कश्मील दे देते, अपनी लालबत्ती की गाड़ी दे देते, अपना ये सारा चीज दे देते. क्या मैं इतने मंच के ओपर आके हजारों लोग सामने बैठे हैं, मीडिया सामने हैं, क्या उनके सामने जूट बोलू, मेरा मकसद ही है कि भारत माता की अजाती की रक्षा करना, मैं मैं जब अतंकवादियों से नहीं डरता, तो मुझे इस चीज की क्या परवा है, मुझे नेता मरवादें, इतनी बड़ी इंटेलीजेंस जंसियां, उनको किसी को कह दें, मुझे मरवादें, इसमें जूट क्या है? पर विट्टा साब कही न कहीं आप भी राजनिति यह हैं. नहीं, मैं हूँ राजनिती, मैं उस राजनिती से जुड़ा हूँ जिसने कॉंग्रस को अजादी ले के दी, मैं उस राजनिती से जुड़ा हूँ जो शहीदे आजम बगर सिंग और सिंग मैं बहुत अंतर है, वहाँ बहुत फर्क है आज राजनिती बन सकता था, मैं उस राजनिती के फिट नहीं हूं, जो मैं आज बोल रहा हूँ, मैं नहीं बोल पाँगा, मेरी बोनस की जंदगी आज हूँ, कल नहीं हूँ, मैं लोगों के साथ अपनी भारत माता के साथ, किने नजदीक होने के बाद कांग्रेस के इतने नजदीक होने के बाद हैं तो आप कांग्रेसी ही पर बहुत साइड हो गए हैं मैं कांग्रेसी वो हूँ जो लाल खून से बना हूँ जिसका कांग्रेस के दफ्तर के अंदर खून बहा है मरते मरते बचा हूँ, खुन की तुपके वहीं गिरे हैं। यह घटना है 11 दिसंबर की, मैं लाल खुन से बना हूँ, आज कल जो कांगर्सी हैं यह निले रंकी शाई से बनते हैं, मैं वो कांगर्सी नहीं हूँ. मैं दावा नहीं ठोक रहा हूँ, यह कनून दावा ठोक रहा है, जो शुरक्षा कर्मचारी मेरे मारे गए, पुलिस ने इतनी मुश्किल के साथ अमेरिका कैनेडा से टेर्रिस्टों को पकड़के आई, उन्हीं दिनों आपके पाउं खराब हुए, हमेरे पाउं खराब हुए और दस साल उसका केस चलता रहा, सप्रीम कोट के छेछे बंचों ने उसकी फांसी की सदा सुना दी, कॉंगर्स का एक बहुत बड़ा दिली का लीडर कपिल छिबल, जिसको टीवी में रोज बड़ा उसको अपनी अलग अदा से देखते हैं, कॉंगर्स का लीडर, कॉंगर् प्रणी नहीं दे रहे, तो कोई बाद नहीं, मेरी जंग जाई वह अब फॉरन मनिस्टर बनने जा रहे थे यह शुकर करो कि कपल शिबल फॉरन मनेस्टर और डिफेंस मनिस्टर नहीं बना, अगर ऐसे आतंकवादियों का केस लड़ने वाले डिफेंस मनिस्ट्रों और कर देंगे हजारों बेगुनाहों का कातलों की वकालत करने वाले हिंदोस्तान के इतने बड़े पदवे बैठ जाए फाइल इतनी जो सीक्रेट फाइले उनके पास होती है उसका क्या हाल होगा अब जल्गुरू को बचाने का क्या यह भंडा है उसको तो नहीं बचाना और मुझे पूरी उमीद है कि बेगुनाहों के कातलों को हमारे शुरक्षा करमचारियों को जिसने मारा और शहीद किया और हमारे भारत को तोड़ने की कोशिश की अफजल ने उसको फांसी की सदा आज नितकल होगी जरूर इस मूवमेंट को हम कमजोर नहीं होने देंगे देश की जनता का साथ हमारे साथ है बिटा साथ कंधार में प्लेन हैजेक होता है, तीन आतंगवादी प्लेन में घुसाते हैं, सिर्फ तीन आतंगवादी और हम घुटने टेक देते हैं, इसको आप किस नजर से देखते हैं? अगर अफशल की फांसी की सदा भी उमर कयद मे होती है तो गुटने यह भी सरकारे गिराएंगे एड़ जेकलि अगर इसको फांसी दे देंगे तो देश को बचा लेंगे अगर इसको उमर कैद करेंगे तो सब बड़ी-बड़ी जेलों में मोबाइल फोन है बातें करतें आई यह साई पाकिस्तान से बातें करतें यह रोज स को यह कहना चाहता हूं बार-बार कंदार की गटना को जिकर किया जा रहा है मैं को बीजेपी के पक में नहीं बोल रहा है एक तरफ हिंदोस्तान के वो बेगुना लोग है एक तरफ अतंकवादी हैं सरकार क्या करें मैं वकालत नहीं कर रहा हूं किसी की मैं सच बोलना चाहता ह यह जो रोज-्रोज की बाते हो रही है कंदार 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 जा तो 300 आदमी सरकार मरवा लेती जहां अतंकवादी को छोड़ देती जहां अतंकवादी को पहले फांसी चड़ा देती तो मैं समझता हूं कि यह एक ऐसा महौल था थी सरकार कोई भी होती वो क्या करती का मतलब इसके बाद सबक सरकारों को यह लेने की जरूरत है जो अजहर की बात कर रहे हैं सबक ले यह लेने की जरूरत है को बलातकार है कोई और केस है कोई मट्टू केस है ऐसी केसों में तो फांसी होनी चाहिए अगर कोई रास्टरपती को अपील करता तो कोई अलग बात इनके पीछे को I.S.I. की अजन्सी नहीं है पर अफसल के केस में अतंकवादियों के केस में I.S.I. है वदेशी मुलकों में के बैठे हुए अतंकवादी है इनको अगर जिंदा रखोगे तो प्लेन कंदार जैसी घटनाएं होंगी प्लेन अगवा होंगे पार्लीमेंट पे हम मंदरों पर हम ले होंगे लोगों का अंदर कैद किया जाएगा उनको छुडाने की कोशीश होगी अगर इनको जेल के पालने की को आपने ये statement दिया रास्टर consumer हम ने अपने करेंडम में रास्टर पति जी को कि फांसी जो है माफ नहीं होनी चाहिए और सप्रीम कोट के फैंसले के बाद सप्रीम कोट हमारा सबसे बरा इस देश का मंदर है सप्रीम कोट के फैंसले के बाद रास्ट्र पती जी के फाइल पास फाइल ब्लैक मिनिस्टर कौन होता है ? राजिनिति के ब्यक्ति किसी पार्टि का हो अगर सप्रीम कोट के फैंसले की फाइल पॉलिटीशन के पास जानी है पिर मैं कहता हूँ सप्रीम कोट तोड़ो ना तोड़ो जज्जों का अपमान क्यों कर रहे हो सप्रीम कोट हाई कोट का अपमान क्यों कर रहे हो आप लाईए दाउद इबराहिम को पाकिस्तान से जातो बनाईए हो मिनिस्टर जा बनाईए सचीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जितने अतंकबादी जितने समगलर जितने क्रिमिनल उनको छोड़ते जाए कि वह इतने बड़े जर्जिस जो पड़े लिखें जर्जिस हैं सप्रीम कोट है उसका अपमान कर रहे हैं कि आप पॉलिटीशन करता है यह कभी सुना हैं आपने कि सपरीम कोट का फैसला बदलने के लिए रास्टर पती नहीं पॉलिटीशन लॉम मनिस्टर हो मनिस्टर उसके उपर दलेगा तो फिर सपरीम कोट को बीच में क्यों लाया जा रहा है मैं आप से सवाल पूछना चाता हूँ सप्रीम कोट का फैसला सप्रीम कोट मुझे मौत की सदा दे दे सलूट करूँगा कबूल करूँगा कभी रास्टरपती के पास अपील नहीं करूँगा सप्रीम कोट सप्रीम कोट है पर सप्रीम कोट के बाद अगर किसी पॉलिटेशन के पास फैसला जाता है, वहां तो सारी गड़बर है मिट्टा साब, चल्चा बहुत अच्छी चल रही है, और चल्चा को हम आगे भी जाई रखेंगे वक्त एक छोटे से कॉमर्सिल ब्रेक का मिट्रो, बात अभी बाकी है, मिट्टा साब से मुलाकात अभी बाकी है कहीं जाईएगा नहीं, कई बात अभी बाकी है मिलते हैं छोटे से कॉमर्सिल ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद आपका एक बाद फिल से स्वागत है हमारे साथ हैं एक जावाज सिपाही बिना वर्दी के सिपाही आतंगवाद से लड़ने का संकल्प लेने वाले एक जावाज व्यत्ती आम आदमी हमारी और आपकी तड़ा M.S. बिट्टा बिट्टा साब सर्चा चल रही थी उसकी बारे में बतलाएं जो आपने पहले कहा था इस्ट्रिंग ऑपरेशन करने का क्या मतलब है उसका ऑपरेशन करने का मतलब यह होता है कि कि किसी शहीद परिवार से रिश्वत मांगी जाती है मैंने कारगिल के जो पहला शहीद था मिस्टर अहूजा उसके माबाप से उनके पिता से दो लाक रपे में से सतर हजार एक रटायर करनल जो सैनिक पोर्ट का डिप्टी डिरेक्टर था रिश्वत मांगना था मैंने उपरेशन किया जेल में कराया नौकरी से उसका नौकरी छूट गई उसके बाद पार्लीमेंट के शहीद से दिल्ली पुलिश के जवान उनके परिवारों से अलग अलग डिपार्टमेंट के लोग बीच पच्छीज पच्छीज था रिश्वत मांगने रहे हैं अगर ए ओइ जाएं, इन को प्ट्रॉल पमप दिये जाएं, इनको नौकरी दी जाये, इनके लिए सरकार के ती-्ती-नुमैंदे, दो-दो परवारों के साल लगा दिये जाएं कि चार महीने के अंदर-अंदर, इंट की हर चीज complete होनी चाहिए, pump है तो लग जाना चाहिए, नौकरी है तो हो जानी चाहिए, इनका कोई तकलीफ है तो हल हो जानी चाहिए, दरदर इनको बठकना ना पड़े, इनकी कुर्बानियों का मजाख ना हो, सरकारे जो ऐलान करती है, सरकारे हमारे कारेकर्म को देख के ऐलान करती हैं कि बिट्टा ने ये किया हम भी करें ये बूल जाती है कि इनका जो ऐलान किया है इनको उस ऐलान जो किया उसको लेते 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 इनको दस सल गुजर जाएंगे आखर में वो कहेंगे ये नोकरी आप ही लेगे लेगे अपने पास बहुत अच्छी सोचा है यह सिर्फ यह होता है जैसे बॉंबे में ब्लास्ट हुआ फटा फटा नेता गए प्लेन के अंदर सीधा प्लेन जुरूर करके प्लेन उत्रा लोग तड़ रहे हैं शुरक्षा लग गई बच्चों को दौाई का इ लेते हैं क्या लाश की कीमत दो लाक रपिया डालने क्या पैसे मागए किसी ने आप से आप पांच दिन चार दिन छे दिन थोड़ा महौल ठंडा हो जाए फिर आप जाईएगा एलान करके आ जाते तो उसके बाद पैसा किसी को मिलता नहीं पार्लीमेंट के शहीदों की मिस मिसाल सामने हैं और मेरे पास ऐसी कई मिसाले हैं अगर आपको होम मिनिश्टर बना दिया जाए तो क्या करें यह वता है को एक मेरी बात सुरू अभी मैंने मैं हूँ तो बोनस की जिंदगी में मैं भारत माता की अजादी की रक्षा के लिए बड़ा काम करना है यह दोबार कहेंगे आईसाई वाले मार गए इसलिए इन चीजों से मेरे हाथ जोड़े यह बात मत करें और कुछ नहीं नहीं राजनीती में हूँ कभी जिंदगी में अपने आप कही किसी को पर आप इस बात को भी नहीं जुटला सकते हैं कि आपकी सोच अभी के बात्चीत से मुझे कैसी लग रही है कि आपकी सोच इंदीरा और राजीव गांधी की सोच चे कम नहीं है लगबख लगबख आप उन्हीं की सोच के प्रहा हैं है तेखो मैं आज जो भी काम कर रहा हूं कांग्रेस की सोच चाहे अलग होगी हो कुरसी और कांगरेस की नहींुए। इंदेरा और राजीवी जी कांगर्स के लीडर थे आज जो उनके अदूरे सपनों को पूरा करने की jemand कोशुश करना व यह उनके अदूरे सपने है मैं पूरा कर रहा हूं में MLA, Consular, मैं को MP या मंत्री बनने की कोशिश नहीं कर रहा हूं मेरा कर्तव है जो इंद्रा जी, राजीब जी का अधूरा सपना था, जो शहीद आजम वगत सिंग का अधूरा सपना था, मैं उनको पूरा करने की कुशिश कर रहा हूं, सता कुर्सी से अलग रह करके, कौंगर्स का शिपाई हूं, वो रहूंगा, उससे कोई भी बड़े से बड़ा लेता, मुझे अलग नहीं कर सकता. क्या बात है मिट्टा साथ, कब कब गुस्सा आता है आपको? गुस्सा जब आता है, जब अफजल की फांसी के मुद्दे के ओपर पार्टी के लीडर अपना स्टैंड नहीं लेते, कुं करता रहा हूं. दुख तो होता होगा मिट्टा साहब, रक्षा की अजादी, अजाद उनकी आखों में आशू होते हैं, उनकी मां उनको मिलने आती है, क्यते बगत सिंग तेरी आखों में आशू, मैं उस राजनिती की और आज की राजनिती जी बगत सिंग ने जो कहा था वो बताना चाहता हूं, क्यता मां ये मेरी आखों में जो आशू है, मां ने उसको कहा त मातरम कहूंगा गले में फंदा नालूँगा और मेरी शहादत के बाद ये भारत अदाद होगा ये गोरे अंग्रेजों से तो भारत अदाद हो जाएगा पर मुझे सामने एक तस्वीर नजर आ साल की उमर में कहा था उसको फरिस्ता कहूं गुरू कहूं क्या उसको कहूं उसने कहा कि गोरे अंग्रेजों से भारत अदाद हो जाएगा और ये काले अंग्रेजों के हाथों में ये मुलक आ जाएगा उसने रोते उसने ये कहा था वही उसकी खुशी थी हम राजनितिक लोग क्या हैं हम काले अग्रेज हैं जो कहा वो सच हुआ उस वक्त हम अग्रेजों के गुराम थे वो जारा अच्छे थे डिसिप्लन थे असूल थे रास्टरपती ववन कोठिया वारलेस ये ये रेडियो ये टेलिविजन ये सारी उधर की दिन यही चार पास नेता तो थे जिन्होंने पूझवा डाला शम्शान भी पर दे सी महमानों से पर सच तो ये है कि आप इस सुन्दर भारत को अब किस नए कर रहा है कैसे हम कहते हैं पुल बन बड़े खुश हैं नहीं होगा ये बारत अतंकवाज से मुक्त नहीं होगा ये भारत गंदी राजनीते से मुक्त नहीं होगा, ये बड़े बड़े पुल, ये बड़े बड़े सड़कें, ये बड़े मौल इसको बनाने का कोई फैड़ा नहीं, जो बगत सिंग्जी का सपना था, जो राजगुरू सुख देव का सपना था, जो शेहिदday आजम हपने थे उनको पूरा कर भारत माता पर कोई गीत याद है आपको भारत माता के रोज भारत माता ही हमारा गीत है मैं तो यही कहना चाहूंगा दर्शक सुरना चाहते हैं अभी जान हथेली पर रखकर कुछ कर दिखलाने आये हैं कफन का टुकड़ा जिवो में कुछ कर दिखल बहुत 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 शुब कामना है राजनेतिक नताओं को यही कहूंगा बहुत बहुत दुश्मनों के सितम का खौफ नहीं जो अतंकवादी हैं उनकी गोलियों और बंबों का को खौफ नहीं दुश्मनों के सितम का खौफ नहीं अपनों की वफा से डरते हैं मैं राजनितिक लोगों के लिए ये कहना चाहूंगा. दुश्मनों के सितम का खौफ नहीं, दुश्मन अतंकवादी. उनके सितम का खौफ नहीं. कितनी में बमब गोलियां चलाएं. अपनों की वफा से ड़ते हैं. जो को salute करता हूँ, बंदे मातरम, बिट्टा साहब के साथ हम है, बिट्टा साहब से बाते हो रही है, और बिट्टा साहब की बातों से कुछ ऐसा लग रहा है, कि आज मा का आचल तार-तार है, और मनाएं हम जल से, और रक्त चाप के बदले, चुप-चुप पीते, मधु के कल से, और जन जन एंट रही, धर्ती की हम उलजे हैं, पाइल में, घाइल मा को भूल गए हैं, महंदी और काजल में, तो जब तक ऐसे आतंकवादियों की, तो जब तक ऐसे गदारों की, जैचंदों की, खाल नहीं खीची जाएगी, सच कहता हूँ, तब तक बिट्टा को निंद आएगी, आज की मुलाकात में बस इतना ही, अगली मुलाकात में हम फिर से बात करेंगे, किसी नए प्रस्नालिटी के साथ, कुछ नया लेकर, तब तक के लिए दीजी हमें इजाजत, नमस्कार.